हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है आप सब लोग अपने जीवन में काफ़ी कुछ अच्छा कर रहे होंगे और आगे बढ़ रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं शेयर करने वाला हूं मेरा प्राइमरी सिम का पोस्टपेड बिल। जी हाँ, मेरे पास दो सिम है, एयरटेल की है और वीआई की है, और दोनों ही जो है मैं पोस्टपेड यूज करता हूं। The reason being is the amount of data which I need. ठीक है, तो एयरटेल वाली मेरी प्राइमरी सिम है जहां पे मुझे एक सौ नब्बे रुपए, टू बी एग्जैक्ट एक सौ नब्बे पॉइंट नाइन टू रुपीज में जो है सिक्सटी जीबी डेटा मिलता है वन मंथ के लिए। नाउ एक चीज आप लोगों को ध्यान रखनी होगी दोस्तों, ये अट्ठाईस दिन नहीं है, ये एग्जैक्ट वन मंथ है। That means one two one, two two two, ठीक है, एग्जैक्ट थर्टी वन डेज है, थर्टी डेज है, उससे कोई फर्क यहाँ पे नहीं पड़ता है। तो प्रीपेड प्लान्स में वो रहता है अट्ठाईस दिन का। इससे होता क्या है कि आप साल भर में एक एक्स्ट्रा रिचार्ज करवाते हो, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। ये प्लान बिल्कुल जो है आप लोगों को, अ, ओरिजिनल ट्रू टू वैल्यू देखने को यहाँ पर मिल जाता है। फिर एक और चीज, आपको जो है यहाँ पे अनलिमिटेड कॉलिंग मिलती है, डेटा सिक्सटी जीबी मिलता है, सिक्सटी जीबी एक साथ आ जाता है। ऐसा नहीं है कि हर रोज जो है आपका दो दो जीबी यहाँ पे आ रहा है। सिक्सटी जीबी एक साथ आने की वजह से होता क्या है दोस्तों कि कई बार ऐसा होता है कि डेटा यूज नहीं होता, डेटा यूज नहीं होता तो उस केस में आपका डेटा जो है, अ, एज इट इज बच जाता है और अगले दिन अगर कुछ ज्यादा यूज हुआ तो वहां पे भी जो है वो शिफ्ट हो जाता है। एक और चीज दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे डेटा कैरी फॉरवर्ड होता है, अ, लगभग दो सौ पचास जीबी तक। ठीक है, तो अभी मैंने रिसेंटली चेक किया, मेरे पास अराउंड आई थिंक 190 जीबी बचा था। तो आप लोग देख सकते हैं कि मैं प्राइमरी सिम से उतना ज्यादा यूज नहीं करता हूं, बट क्या है कि इस सिम को जिंदा रखना है कैसे भी करके, राइट। तो इसलिए बिकॉज ये सारी, अ, सिम जो है मैंने बहुत सारे लोगों को दे के रखी हुई है ये वाला फोन नंबर, तो इसलिए इसको जिंदा रखना जरूरी है। तो उस केस में यहाँ पे मैं पोस्टपेड प्लान यहाँ पे यूज करता हूँ। और जो मेरा दूसरा प्रीपेड प्लान है, पोस्टपेड प्लान है वीआई का, जिसके लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा या फिर कमेंट में उसकी पूरी की पूरी प्लेलिस्ट डाल दूंगा। वहां पे मुझे महीने का दो हजार जीबी मिलता है आठ सौ चौबीस रुपए में। ठीक है, तो वो ओरिजिनल जिससे मेरा टैबलेट चलता है और मेरा मोबाइल चलता है, मेरा लैपटॉप चलता है और मेरे रूममेट्स भी मुझसे हॉटस्पॉट लेते हैं, तो वो सारी चीजें जो है उससे, अ, चलती है। आइए डिस्कस करते हैं इस प्लान के बारे में। ठीक है, तो, अ, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मेरा प्लान का original value one sixty one rupees point eight है और टैक्सेस उसके ऊपर ट्वेंटी नाइन रुपीज लगते हैं, तो कुल मिला के एक सौ नब्बे रुपए जो है यहाँ पे मुझे पे करने पड़ते हैं। नाउ, अ, एक और चीज आप लोग देखेंगे कि, अ, मेरा जो प्रीवियस ड्यूज है वो लगभग आप लोगों को दो सौ पांच रुपए, दो सौ अड़सठ रुपए, आप लोग बोलेंगे कि भाई इतना ज्यादा कैसे आ गया, तो इसका मैं आपको रीजन बताता हूं। देखिए, कोई डरने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, मेरी गलती की वजह से हुआ। होता यूं है दोस्तों कि मेरी जो, अ, वीआई की पोस्टपेड बिलिंग की ड्यू डेट होती है वो लगभग बीस तारीख की होती है महीने की, ठीक है, और इसकी होती है तेरह तारीख की।
आप लोग ऊपर देख सकते हैं ड्यू डेट तेरह दिसंबर है, ठीक है। तो महीने की तेरह होती है, उसकी ड्यू डेट बीस होती है। तो मैं ज्यादातर अठारह उन्नीस को ही जो है पे करता हूँ वीआई का पोस्टपेड बिल, और साथ में मैंने गलती से एयरटेल का भी तभी किया, तो हुआ यूँ कि मेरे ऊपर फाइन लग गया, ठीक है। और एक और चीज आप लोग नोट करेंगे दोस्तों कि आपको इंटरनेशनल एसएमएस फ्री नहीं मिलते हैं, ठीक है। तो गलती से भी इंटरनेशनल एसएमएस मत करना। और एक और चीज, जो एसबीआई का क्रेडिट कार्ड होता है ना, एसबीआई का क्रेडिट कार्ड के ऊपर या फिर कोई भी क्रेडिट कार्ड हो जिसके ऊपर पहले अनाउंसमेंट हो जाता है this is a paid number, इसके पैसे कटेंगे, तो उसमें भी जो है पैसे कटते हैं, ठीक है। तो उस चीज को बिल्कुल यहाँ पे अवॉइड करना। ये दो चीज करोगे तो कभी बिल जो है ओरिजिनल वैल्यू से आपका ज्यादा आएगा नहीं। What's my experience on this thing? तो दोस्तों मेरा एक्सपीरियंस तो काफी ज्यादा फैंटास्टिक यहाँ पे रहा। आप लोग देख सकते हैं कि बिल पूरा जो है आ जाता है ईमेल आईडी पे। सब काम डिजिटल है, कोई काम फिजिकल यहाँ पे नहीं है। ये सिम को अगर आपको लेना है तो आपको जो है दुकान में जाके जो है इसकी इंक्वायरी करनी पड़ेगी। यहाँ पे इस प्लान का नाम आप लोग देख लीजिए, infinity one sixty one point eight O G sixty G B C O I P net, ठीक है। तो ये वाला प्लान आप लोगों को देखने को मिलता है और काफी ज्यादा सही है, because आपको डेटा भी काफी ज्यादा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। प्राइस भी uh, मेरे हिसाब से सेंसिटिव ही प्राइस है, इतना तो जो है लगभग uh, बिल्कुल आज के टाइम पे हो गया है। और लेकिन quality of Airtel network wherever I went is fantastic यार। I don't know what's your experience, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताना कि आपका क्या एक्सपीरियंस रहा एयरटेल के साथ में। अदरवाइज मेरा एक्सपीरियंस तो दोस्तों काफी ज्यादा सही रहा, ठीक है, इस मामले में। मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना।